पब्लिक टीवी आपकी आवाद आने जाने में सहूलियत मिलेगी कपिल देव ने बताया कि छेत्र की जनता की एक बड़ी समस्या थी जिसे नगरविध हैक उतेश रुपता की मदद से दूर कर दिया गया है कपिल देव निर्वानकारें को निरिक्षड करने पहुंचे और छेत्र की जनता से भी पाचित की पारट चार में लगातार सड़कों का पानी का और लाइटों की काम लगातार किये जा रहे हैं जिसके समदर में एक हमारी मंदी सिमीती के पीछे जो मैन रोड था जो बहुत ज़्यादा चर्जर कच्चा था जिसमें यहां पर बहुत कीचड रहती थी इसको प्रात्मिक्ता के रूप में लेते हुए मानने विदायक दी के द्वारा और विदायक दी के नीदी से यह सड़क जो है इसका निर्माण कार्याक लगातार किया जा रहा है जिसमें की लगवग 30% सड़क कंप्लीट हो चुकी है और बाकी 70% सड़क जो है पानी की पाइप लाइन की वज़े जिसका एक दो दिन का कारे बिलम हो गया ता रुका हुआ है और यह वी 27 तारीक के बाद इसका पानी की लाइन के टैंडर हो गया जो अभी 28 तारीक से इसमें लाइन पढ़ जाएगी और मैं मानता हूं किस महीने के आखिर तक यह सड़क बनके हमारी कंप्लीट हो जाएगी फिर निलक्षण किया है और जो भी यहां पर मानक है उस मानक के साथ से बहुत अच्छा काम चला है लोगों में छेस्टा के लोगों में बहुत पुछी है क्योंकि यह बर्सों से लगवग आज से जब से यह बाड बना है क्योंकि इस बाड़ में आज तक कोई विकास का रहे हुआ आपके द्वारा बजधाइक जी के द्वारा ये कांग किये जा रहे हैं तो उसमें सब लोग खुश हैं और मैं भी जाता हूं कि मेरे इस बार्ड का विकास जो है इसी प्रकार चलता रहे इस दोरान चेत्र के रहने वाले निवासियों ने पार्डशत के कारेओं के सरहना की साथ ही उनका आपहार बीचताया थी और कास कारें बहुत अच्छी तरीगे साहँ हो रहा है और पार्शत जी हमारे कपिलदेव पार्शत पृतनी दी और विधायक जी पानी के लाइन जो सप्लाइज शुरू होगी उसके लिए प्रस्ता बेजा गया है अब यह सडक का तो काफी समय से इंतिजार था बनने का अब पारसक दीजी के दौरा हमारे सडक का बहुत जल्द कारे शुरू हो चुका है अब दीर दीर कारे निमारस का चल रहा है प्रकारे ब्रगति भी चल रहा है लोगों के हाँ यहां बहुत जादा खुशी है लोगों को और जो है और सब लोगा यहां लाग्मित द निकलने का रास्ता है वो असानी हो जाएगा इसके गारण लोगा रास्ता उनका बुला रहेगा असानी से पब्लिक टीवी आपकी आवाद